गाइस, आज की वीडियो में हम जानेंगे अगर आप instagram यूज़ करते हैं और instagram account को आप किसी प्रॉब्लम की वजह से या फिर आपकी मर्ज़ी से डीएक्टिवेट करना चाहते हैं। यहाँ पर मैं अकाउंट को परमानेंटली डिलीट करने के बारे में बात नहीं करूँगा, सिर्फ आप डीएक्टिवेट करना चाहते हैं, आप चाहते हैं आप अपने अकाउंट को डीएक्टिवेट कर दें और आपका मन जब करे आप उसको रिएक्टिव भी कर लें, मतलब आप एक्टिव भी कर लें, आप अपनी मर्ज़ी से एक्टिव और डीएक्टिवेट कर सकते हैं। तो चलिए जान लेते हैं कैसे हमें करना होगा। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने अपने instagram को ओपन कर लिया है। ये मेरा अकाउंट है। मैं सीधा प्रोफाइल पर क्लिक कर लेता हूँ। प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर थ्री लाइंस देखने को मिल रही हैं ऊपर की तरफ, इन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको सेटिंग एंड प्राइवेसी देखने को मिल रही है, इस पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको बहुत सारी सेटिंग्स देखने को मिल रही हैं, देख सकते हैं कुछ इस तरह से। आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा अकाउंट सेंटर पर। अकाउंट सेंटर पर क्लिक करने के बाद पर्सनल डिटेल पर क्लिक करिए। मैं फिर से दिखा देता हूँ, ये आपको पर्सनल डिटेल देखने को मिल रही है अकाउंट सेटिंग में। पर्सनल डिटेल पर क्लिक करिए। जैसे आप पर्सनल डिटेल पर क्लिक कर लेंगे, यहाँ पर आपको सबसे लास्ट में अकाउंट ऑनरशिप एंड कंट्रोल का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अकाउंट ऑनरशिप एंड कंट्रोल पर क्लिक करना है। Then यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है डीएक्टिवेट और डिलीट का। सबसे नीचे आप देख सकते हैं, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से अपना अकाउंट पिक कर लेना है। और जैसे मैं अपने अकाउंट यहाँ से पिक कर लेता हूँ, यहाँ पर मुझे दो ऑप्शन मिल जाते हैं, या तो मैं अपने अकाउंट को परमानेंटली डिलीट कर सकता हूँ या फिर डीएक्टिवेट कर सकता हूँ। डीएक्टिवेट करने के लिए सबसे ऊपर आपको दिया हुआ है, इसको सिलेक्ट रहने दें। डिलीट करना है तो नीचे आ जाएं। डीएक्टिवेट मैं आपको बता रहा हूँ, तो डीएक्टिवेट अकाउंट पर क्लिक करना है, कंटिन्यू कर देना है। जैसे मैं कंटिन्यू कर दूंगा, अब यहाँ पर आपसे देख सकते हैं पासवर्ड डालने को बोलेगा। तो जैसे मैं यहाँ पर पासवर्ड डाल दूंगा, पासवर्ड डालने के बाद मुझे कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। ये कंटिन्यू दिखा रहा है, इस कंटिन्यू पर, कंटिन्यू पर मैं क्लिक कर दूंगा तो मेरा अकाउंट जो है डीएक्टिवेट हो जाएगा। डीएक्टिवेट करने के बाद आप यहाँ पर आप चाहें तो सेम प्रोसेस, यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ आपको लॉगिन करना होगा, अपना ID password, email password, number password डालकर जो भी आप डालते हैं, और आपका जो अकाउंट है वो रिएक्टिवेट भी हो जाएगा, मतलब एक्टिवेट भी हो जाएगा। डीएक्टिवेट करने का यही तरीका है गाइस, ठीक है। आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा, आपके मोबाइल में सेम ही सेटिंग होगी। सो गाइस, आज के वीडियो में आपको यही बताना था कि कैसे आप अपने अकाउंट को डीएक्टिवेट कर सकते हैं। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till the bye, take care.